सब को बनाना से खाऊंगा रासाइनिक अभिक्रिया केमिकल रियक्शन सब को बनाना से खाऊंगा केमिकल रियक्शन सबसे पहली बात है कि रासानिक अभिक्रियाई क्या होती है रासानिक समी करण क्या होते हैं इसको देखेंगे तो आप सब का किसी भी तरह से टाइम बरबाद ना करते हुए बातों को समझाना है और हाँ बिटा जहां पे लगता हो आपको कि इन चीजों को लिखना चाहिए तो उनको आप पाउस कर लो स्क्रेंशोट नहीं स्क्रेंशोट लेकर कि आप कभी देखते नहीं हो आपको पता होगा ये बात तो आप क्या कर लो पाउस कर लो कौपी और पेन लेकर के बैठ जूँ और वो चीज़े देखें कि रासानिक समीकरन Chemical Recovery का एक महत्पुन भाग होता है याने आप समझते हो कि रासायन का सीधा सा मतलब होता है पदार्थ और रासानिक अभिक्रिया का मतलब होता है इन पदार्थों का आपस में मिलकर नए पदार्थों का निर्माण चलो रासानिक अभिक्रिया को समझने के लिए कुछ बातों को पहले समझे पहली बात है कि रासानिक अभिक्रिया वो रासानिक समीक्रण है क्या चीज इन बातों को समझने से पहले आपने अपने जिन्दगी में कई तरह के परिवर्तन देखे होंगे तो उन में से कुछ परिवर्तनों को समझें कि क्या ये परिवर्तन आपने कभी देखा खाना बनाना, खाना बनाते समय, खाना पकाना एक परिवर्तन है ये देखे, प्रकृती में दो तरह के परिवर्तन होते हैं आपने छोटी क्लास में समझे हैं, बहुत छोटी क्लास में यानि प्राइमरी क्लास से समझे हैं, प्राइमरी क्लास, मेडल क्लास इनने समझे हैं कि परिवर्तन दो प्रकार के होते हैं अपनी दुनिया में एक होता है भोतिक परिवर्टन एक होता रासानिक परिवर्टन तो आपके सिक्षक ने बताया या आपने खुद देखा है परिवर्टन जैसे कुछ परिवर्टन जैसे हम भोजन पकाते हैं, खाना पकाते हैं क्या ये कोई परिवर्टन है हम परिवर्तन दो तरह से बात करते हैं रासानिक परिवर्तन और भौतिक परिवर्तन भौतिक परिवर्तन में क्या होता है पदार्थ जो है वो अपनी अवस्थाएं परिवर्तित करती है अपना रूप परिवर्तित करती है और ये एक तरह से उतक्रमनी होता है, यानि दोनों दिशाओं में चलता है A से अगर पदार्थ B बन गया, तो B से A बन जाएगा जैसे एक light on करते हो, तो जैसे light on करे, उसको current मिलती है, वो प्रकाशित होने लगता है जैसे switch off करते हो, उसको current मिलना बंद होता है, ये प्रकरिया अब कई बार कर सकते हो, कोई परिवर्त, कुछ नहीं होता है ये भौतिक परिवर्तन है, बर्व का पिघलना, बर्व का पिघलने से वो जल बनता है, जल से फिर बर्व बनता है, ये द्रव और ठोस में परिवर्तन, एक भौतिक परिवर्तन है जब हम खाना पकाते हैं तो खाना में कुछ आपने देखा होगा कि वो हाड से नरम हो जाता है एक भौतिक परिवरतन को दर्शाथा लेकिन ये वितकरम नहीं होता है तो यहां पर मुख्य रूप से रासानीक परिवरतन होते हैं आप भोजन में उसके स्वाद में भी परिवर परिवर्तन होगा, chemical changes होता है जब खाना बनाए जाता है, फिर बात करते हैं यहाँ पर कि बर्फ का पिघलना को इसा परिवर्तन है, आपको पता है बर्फ को अगर शुने डिग्री से अधिक तापमान पर ले जाए जाए तो वो क्या हो जाए का पिघलने लगे का ठोस से द्र उसमें परिवर्तन हो जाएगा, वहाँ पर जो chemical है, chemistry है, यहाँ पर chemistry क्या चीज़ है इन में, इसमें chemistry है H2O की जिसको पानी, जिसके तीन अवस्थाएं होती है, ठोस, द्राव, गैस, यह वाश्प कहलाता है, वैपर कहलाता है, यह जल कहलाता है और यह यहाँ पर इसके ल कम ताप और अधिक ताप, अब कम ताप के स्थिति में, आप जानते हों कि यहाँ पर range है, 0 degree Celsius से 100 degree Celsius, तो इस परिवर्तन को बोला जाएगा, एक भौतिक परिवर्तन है, physical change है, बातों को समझते जाना, मैं रासानिक अभी क्रियाओं को सिखाते वे चलूँगा, आपको एक कोपी में जरूर लिखेगा, अभी लिखने की कोई जरूरत नहीं है, तो हमने देखा, खाना पकाना एक रासानिक परिवर्तन है, जबकि ये ठोस से बर्फ में परिवर्तित होना, पिखलना, बर्फ का पिखलना, या द्रोग का बर्फ में परिवर्तित होना, एक भौतिक प इसके रासानिक गुणों में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं हुआ है और इस परिवर्तन को भी हम यहाँ पर फिजिकल चेंज कहेंगे बहुतिक परिवर्तन कहेंगे यहाँ पर हुआ बहुतिक परिवर्तन यहाँ पर हुआ रासानिक परिवर्तन हमने देखा ये तीन परिवर्तन अब देखो इस में लोहा आपको नजर आ रहा होगा लोहे पे जंग लगना भी नजर आ रहा होगा ये लोहे पे जंग लगना हम यहाँ पर जानते हैं कि यहाँ पर तापमान में परिवर्तन करके हम वापस प्राप्ट कर सकतें इनको लेकिन अगर लोहे में जंग लग गया तो उसे प्राप्ट करने का तरीका ये नहीं होगा कि तापमान में परिवर्तन करें या इसके पानी निकाल दें तो ये फिर से वही बन जाएगा यहाँ पर और oxygen को ग्रहन करके साथ में कुछ hydrogen निकला होगा तो ये जो है परिवर्तन हुआ है और इस परिवर्तन रासानिक कभी करें है क्या है यहाँ पर जो होने वाला परिवर्तन है एक chemical परिवर्तन है क्योंकि यहाँ पर लोहा जो शुद्ध है और जो जंग लग गया है यह ब्राउन ब्राउन दिख रहा है वो यह है हमने रासानिक परिवर्तन यहाँ पर दिखा अब देखे इस जगा पर कौन सा परिवर्तन है बच्चे बताओ कि यहाँ का फलों का पकना क्या है फलों का पकना क्या है बहुत तिक परिवर्तन है कि रासानिक परिवर्तन है जल्दी से बता दो आप एक बच्चे ने लिखा है कि मैंने 10th में 90% स्पाया है बिल्कुल, very good बिटा, बहुत अच्छी बात है मनिश कुमार ने, आपको बधाई बताओ ये परिवर्तन कौन सा ये परिवर्तन है रासानिक परिवर्तन फलों का पकना, कच्चे से पक्के में परिवर्तन होना एक रासानिक परिवर्तन है और इस क्रिया को देखिएगा कच्चे फलों को तोड़ा जाता है और उसे एक जगह से दूसरी जगह जहां पे बेचना होता है उस जगह पे ले जा जाता है उस जगह पे ले जा करके आपको एक मज़दा बाब बताता हूँ उसे केल्शियम करबाइट के भट्टी में रख दिया जाता है याने कि रूम में एक के बाद एक बड़े से उसको चेमबर में रख दिया जाता है किनको रैक में रख दिया जाता केले को और उस रूम में थोड़ी सी केल्शिम कारबाइड को पेपर में लपेट के अगर जगा जगा पर रख दिया जाता है और वहाँ पर निकलती है इनकी जल से क्रिया होने पर बनता है C2H2 Acetylene Gas और यह बन जाता है तो यह reaction क्या होता है इसके बारे मैं बात करूंगा बाद में तो यह इस तरह से फ़लों को पकाने में मदद करता है एक तरह का chemical hormone का का काम करता है क्रिक्तिम अर्मों का काम करता है लेकिन यहाँ पर पेट पोदो में जब पकर रहे हो क्या यहां पर मोम बत्ती में होने वाला परिवर्तन, क्या आप बता सकते हैं यहां पर कौन सा परिवर्तन है, मोम बत्ती में होने वाला परिवर्तन, आपको दो तरह के परिवर्तन नजर आएंगे, यह मोम है, वैक्स है, मोम, मोम जो होता है, सॉलेड यानि ठोस होता है, यह म लिक्विड में परिवर्तित हो गया, तो इस जगा पर एक घटना हुई है, जब गर्म हुआ है, तापमान में परिवर्तन हुआ, तो अवस्था में परिवर्तन हुआ, और फिर से ठंडा होगा, तो फिर ये ठोस बन जाएगा, ठंडा होने पर, फिर से ये मोम कैसा हो जाएग solid हो जाएगा यहां पर फिर से solid हो जागा तो यह जो प्रक्रिया हुई यहां पर ठोश से दरोब दरोश तो यह तातमान में परिवर्तन के साथ तो मों का स्वरूप परिवर्तन इतनी हो पदार्त वही है उसका formula वही है जितने carbon हो यह एक तरह का hydrocarbon है जिसके बारे मैं बात करूँगा कि reaction क्या होता है ये शुरुवाती दोर की बात समझे तो यहाँ पर इस तरह की घटनाएं हुई है ये परिवर्तन पूरा का पूरा ये परिवर्तन एक भौतिक परिवर्तन को दर्शा रहा है परंतो यहाँ पर मौम वातावरान से अक्सिजन गरहन करता है और इसके साथ ये बनाता है दो चीजें कार्बन डाय ओकसाइड और जल का वाच्प गैस के फॉर्म में और जल का वाच्प ये भी गैस के फॉर्म में ये निकलता है और काफी अधिक मातरा में हीट पैदा होता है गर्मी पैदा होती है उश्मा पैदा होता है ये भी उश्मा भी निकल रहा है यहाँ पर जो परिवर्तन है यह परिवर्तन एक chemical change है यानि कि रासानिक परिवर्तन है तो भौतिक और रासानिक दोनों परिवर्तन यहाँ पर देखने को आपको मिल रहा है अब बात करते हैं यहाँ पर कि रासानिक अभिक्रिया क्या है रासायनिक परिवर्तन को रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं हलो अब जो अपनी जिंदगी में हमने जो जो रासायनिक परिवर्तन देखे थे वो एक्चली रासायनिक अभिक्रिया है जैसे फलों का पकना फलों का पकना एक प्रकार की रासानिक अभिक्रिया वहाँ पे हुई है अब यहाँ पर इसी शब्द पे ध्यान दें इसको हम कैसे कहेंगे रासानिक अभिक्रिया वे प्रक्रिया है जिसमें नए पदार्थ बनते हैं और उन नए पदार्थों के नए गुण होते हैं रासानिक परिवर्दन कहला निएरा बहुत सुंदर सा परिभाषया आपके सांथ है छोटी सी परिभाषया क्या बता है अगर आप एक्जाम में लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं रासानिक अभिक्रिया क्या है? रासानिक अभिक्रिया वे प्रक्रिया है, वे घटना है, वे परिवर्तन है, जिसमें नए पदार्थ बनते हैं और नए पदार्थों के गुण अलग होते हैं चलो एक चीज़ देखते हैं, सिंपल सा एक चीज़ देखते हैं, एक रासानी का भिग्रे को समझें, यह hydrogen है और oxygen, hydrogen और oxygen मिल करके पानी बनाते हैं, hydrogen और oxygen मिलकर के पानी बनाते हैं सिर्फ अब यहां पर जो hydrogen एक अलग पदार्थ है जबकि oxygen एक अलग पदार्थ है अब देखो oxygen एक gas पदार्थ है जिसको आप जानते हों कि प्रकृति में इतनी सारी gas हैं फिर भी हमारे हमारे शरील को सिर्फ oxygen की जरुरत होती है हमारे शरीर को चलने के लिए oxygen की जरुरत होती है तो oxygen एक अलग पदार्थ है और इसी तरह से hydrogen एक अलग पदार्थ है तो दो अलग अलग रसायन दो अलग अलग रसायन मतलब पदार्थ होता है तो ये अलग-अलग पदार्थ मिलकर के पानी बनाते हैं, तो पानी की जरूरत है, क्या हाइड्रोजन और अक्सिएन को दोनों को हम ले लें, तो क्या अंदर पानी बन जाएगा हमें पानी की जरूरत हो तो नहीं, हमें पानी की जरूरत पड़ेगी तो हम पानी उपयोग करे आक्सिन की जरूरत होगी, जहां पर आक्सिन को प्योग करेंगे, लेकिन हाइड्रोजन की हमारे शरीर को ऐसे डायरेक्ट जरूरत नहीं है, हाइड्रोजन को डायरेक्ट किसी तरह से जरूरत नहीं है, समझ रहे हैं, तो ये दो अलग-अलग पदार्थ, मिल करकर तीसरा पद और इतनी तेजी से रियक्शन करता है कि बहुत सारी गर्मी भी पैदा करता है और वो गर्मी वहां से निकलने वाले हाइड्रोजन गैस के साथ जल करके एक तरह से विस्फोट पैदा करता है तो देखिए सोडियम एक अलग पतार था सोडियम को खाएंगे आप अपने जिंद की तरह काम करेगा ये दोनों ही अमारे शरीर के लिए प्रांगा तक हो जागा इसको डारिक्ट उप्योग करें लेकिन आप जानते हो सोडियम क्लोराइट जो की नमक होता है इसको आप रोज दैनिक जीवन में उप्योग करते हो अपने भोजन के रूप में यहने अपने भ प्रक्रियाओं की प्रक्रियाओं को तो देखें एक पदार्थ दूसरे पदार्थ से मिल करके तीसरा पदार्थ बना रहा है तो जो पदार्थ आपस में मिल रहे हैं इन पदार्थों को हम कहते हैं रियाक्टेंट या अभिकारक क्या कहते हैं इनको अभिकारक कहते हैं और तो अब ये समझो कि मैंने सोडियम पर क्लोरीन गैस डाला और वो सोडियम और क्लोरीन आपस में कुछ ऐसा कुछ परिवर्तन किया कि एक नया पदार्त बन गया जो की नमक है। हम इस तरह से लिखने का मतब क्या समझ मैं हैं कि हमने ये दोनों लिया था जो कि इनके मिलने से ये बन गया ये बताता है कि अब ये मिल करके ये खतम हो गया अब ये बन गया उत्पाद तो अभी कारक रियाक्टेंट कहलाता है इंग्लिश में रियाक्टेंट कहते हैं और उत जिंक सल्फेट और हैड्रोजन गैस बनेगा बातों को हम धीरे धीरे आगे बढ़ा रहे हैं बहुत सारी इंफोर्मेशन आपको देंगे ति इसलिए थोड़ी से हड़ बढ़ाएंगे नहीं बातों को समझते हुए चलेंगे एक एक बातें आपको समझ मैंगे फिलाल आप बात कर रहे थे हाँ जी तो यहाँ पर क्या देखे जिंक और सल्फियूरिक एसिड मिल करके क्या बनाया जिंक सल्फेट और हैड्रोजन गैस बनाया तो यह प्रक्रिया है क्या हो रही है हमने जि जिंग सल्फेट और हाइड्रोजन गैस अब बात करते हैं यहाँ पे कि रासानिक अभिक्रिया के कुछ पदार्थ के बारें बात करते हैं कि रासानिक अभिक्रिया अगर हो रही तो किसको क्या कहेंगे तो जो जिन पदार्थों को आपने रासानिक अभिक्रिया में लिया है उनको reactant कहते हैं यानि अभिकारक जो कि मैंने अभी थोड़ी दिर पहले बताया अभिकारक या अभिकर्मक और अस reaction के बाद जो प्राप्थ होता है उनको कहते है product यानि कि उत्पाद कहा जाता है इस बात को ध्यान देंगे तो आपके left hand side में जो लिखा जाता है वो reactant है और right hand side में लिखा जाता है वो product है पूरी वीडियो लाइन से देखते हैं अब बात करते हैं रासानिक अभिक्रिया को संकेतों के रूप में प्रतशित करना रासानिक समीकर्ण कहलाता है अब बात हुआ कि हमने रासानिक अभिक्रिया किसको कहा कि किनी दो या दो से अधिक पदार्थ अपस मिल करके किसी तीसरे या चौथे पदार्थ को बना रहा हो यानि कोई पदार्थ अन पदार्थ में परिवर्तित हो रहा हो एक रासाइन दूसरे रासानिक अभिक्रिया कहे रहे थे ये रासानिक अभिक्रियाएं जो हो रही थी उसे प्रदशित करते हैं तो कैसे प्रदशित किया जाएगा इसको जरा समझेंगे रासानिक समीकरण तो उनको संकेतों के रूप में प्रदशित करना रासानिक समीकरण कहलाता है तो देखो यहाँ पर मैंने किस तरह प्रतशित किया है Zinc और Sulfuric अमला भिक्रिया करके Zinc Sulfate और Hydrogen बना यह रासानिक समीकरण को दर्शारा है पर यह रासानिक समीकरण शब्दों में दर्शारा है इसको word equation कहते हैं शब्द समीकरण कहते हैं इसको शब्द समीकरण कहते हैं थोड़ा ध्यान रखेंगे इस चीज को क्या बोलेंगे हम लोग यह समीकरण जो लिखा है इसको कहेंगे शब्द समीकरण word equation कहेंगे इस बात को ध्यान देंगे लेकिन इस word equation को equation में रासानिक समीकरण में कैसे परिवर्चित करेंगे समीकरण में कैसे परिवर्चित करेंगे यह शब्द समीकरण को तो इसको थोड़ा समझेंगे यह zinc और यह sulfuric अमल है थोड़ा सा इस बात को थोड़ा समझेंगे zinc का संकेत क्या है उसे इध्यान रखें Sulfuric Amla का formula क्या है H2SO4 है और जो बनेगा वो zinc sulfate है तो zinc sulfate में zinc और sulfate वाला भाग ये हो गया और hydrogen तो ये कैसे हुआ होगा इसके बारे में आगे जाके जानकारी आपको दे रहा हूँ थोड़ा सा समझेंगे तो इस तरह से zinc और sulfuric Amla मिल करके बनाया अभी clear करके बनाया Zn, SO4 और H2 gas अब इस चीज़ को कैसे clear करेंगे आप सब इसके बारे में बात करता हूँ थोड़ा सा समझेंगे बातों को थोड़ी सी बात हैं यहीं पर बताना चाहूँगा जब भी किसी equation को लिखा जाता है समी करना को लिखा जाता है एक होता है तत्तों को कैसे लिखा जाता है तत्तों को तत्तो तत्तो याने elements इसको कैसे लिखा जाता है तत्तो याने के elements elements को लिखने के लिए उसके atomicity का उप्योग किया जाता है atomicity जिसको परमानुकता कहते हैं जैसे hydrogen एक तत्तो है तो H2, chlorine, Cl2, phosphorus, P4, sulfur, S8 के रुप में लिखा जाता है समझेंगे छोड़ी छोड़ी बाते है लेकिन योगिकों को कैसे लिखा जाता है योगिक योगिकों को लिखने के लिए योगिक यानि जिसको इंगलिश में बोलते हैं compound compound को लिखने का तरीका क्या होगा compounds को लिखने का तरीका होता है उसकी सही होजगता, valency valency के आधार पर, यानि सही होजगता के आधार पर क्योंकि यहाँ पर दो या अधिक तत्तों आपस मिलते हैं अब यह कैसे possible है, कैसे समझेंगे इन चीजों को मैं equation में आपको समझाता हूँ, एक ये वीडियो बहुत महत्तों पुर्णे बिटा आपने दोस्तों को जरूर सुनाईगे का दिखाईगे का, आप भी खुद दिखिए का sodium ये है क्या चीज़, sodium एक तत्तो है, sodium क्या है, एक तत्तो है, element है chlorine क्या है, एक तत्तो है, element है, मैं यहाँ पर दिखा दिता हूँ, ये element है, E से दर्शारों, ये योगिक है, compound है, C से दर्शारों ध्यान दिखेगा, छोटी सी बार, sodium एक तत्तो है, chlorine एक तत्तो, जबकि sodium chloride, sodium chloride, दो अलग अलग तत्तो का है, सास हो रहा है यहाँ पर, sodium और chloride, तो ये योगिक कहलाएगा, समान प्रकार के परमानों से बने हुए पदार्थ को तत्तो कहते हैं, element कहते हैं, ध्यान से मैंने क्या का, समान प्रकार के, समान परमानों से बना हुआ पदार्थ तत्तो कहलाता, लिख लिया करें, लिख लिया करें, और दूसरी बात, योगिक की बात कर रहा हूँ, योगिक क्या होते हैं, दो या अधिक तत्तो के परमानों के निश्य संयोग से बने हुए पदार् सोडियम के एटमिसिटी होता है एने इसमें एक ही परमानों होते हैं याने सोडियम एने एने लिख सकते हैं हम एने लिख सकते हैं धातों को केवल एक परमानुक माना जाता है जबके अधातों में यह चीज अलग-अलग देखने को मिलता है क्लोरीन यह है CL2 इसका formula हो गया sodium chloride sodium chloride लिखते समय हमें उनके सहियोजक्ता का ध्यान रखना पड़ता है सुत्र बनाना सिखा था न इसके पहले वाले में zero level basic chemistry वाला मैंने कहा आपको zero level basic chemistry वाला जो playlist है उनके सारे वीडियो देखे बतारों इतने सारे बच्चों ने देखा और इतने सारे बच्चों ने मुझे message किया मानना पड़ेगा आप भी एक करिया तो यहाँ पर sodium chloride तो यहाँ पर sodium है और chlorine है इसका सुत्र क्या होगा यह sodium की valency होती है plus one और chlorine की valency होती है chloride तो यह minus one तो इस तरह से एक हो गया यह एक हो गया तो Na1 और Cl1 हुआ इस आधार पर बन गया NaCl तो यह किस के आधार पर हुआ valency के आधार पर हुआ तो देखो किसी reaction को जब बनाते हो तो इस तरह से एक अभिक्रिया बन गया है जहां से देखिए sodium chlorine यह reaction हुआ balance नहीं है balance होना अलग बात होता है इसके बारे मैं अलग से बात करूँगा तो क्या आप सब को बातें समझ में आ रही है अपने दोस्तों को ज़रू शेयर करिएगा तो यहां पर sodium और chlorine के reaction तो यह reaction को दिखा रहा है यानि कि रासानिक तो यह क्या कहलाएगा word equation और यह कहलाएगा chemical equation यानि कि यह रासानिक समी करन है अब देखिए हमने कुछ चीज़ समझा तो इसके लिए थोड़ा सा back करते हैं इन चीज़ों की तरफ कि यहां पर वही चीज़ है कि यह है chemical equation रासानिक समी करन यह word equation से यह word equation से यह रासानिक समी करन समी करन तब यहां पर याद रखिएगा zinc की सहुझकता होता है zinc की सहुझकता है plus 2 और SO4 minus 2 इसके सहुझकता यह है तो यह दो इधर चला गया दो इधर चला गया क्या formula बनेगा ZN2 और SO4 twice 2 इकम 2 2 इकम 2 तो बन गया ZNSO4 अब यह formula कैसे बनाते है जब reaction की बारी आते तो formula कैसे बनाते है यह जानना बहुत जरूरी है यह रासानिक अभिक्रियाओं को अगर समझना होगा तो इस बात का पूरा ध्यान रखना सारे बच्चे मेरी बात सुन लो अगर रासानिक अभिक्रियाओं रासानिक समी करनों को समझना है किसमें पूरी chemistry के अंदर जा करके जो सबसे बड़ा तकलीफ होता है तो इसके लिए पूरा zero level की basic chemistry को जानना बहुत जरूरी होता है आप जानते हो चाहे 11 पढ़ो चाहे 12 पढ़ो वहाँ पर chapter 1 या zero chapter नहीं होता है वो chapter 1 से start होता और सिधा आगे पहुचाता है तो आप ऐसा कोई school में या tuition में ऐसा कोई class या ऐसा कोई course नहीं होते होगे देखेंगे जिसमें zero level की पढ़ाई होती होगी यह हमारी YouTube में होता है zero level की पढ़ाई यानि यह बात समझ लो कि zero level की पढ़ाई से ही आप 11 पढ़ पाएंगे 12 पढ़ पाएंगे और यही knowledge सबसे बड़ा knowledge होता है क्योंकि आप कुछ नहीं है तो कुछ तो आना पढ़ेगा न तो यहाँ पर मैंने formula बनाना सिखाया था कुछ एक दिनों पहले आपको याद होगा उस वीडियो को जरूर देखिएगा नीचे description box में उस zero level basic chemistry का मैंने link दे दिया है उसको आप जरूर आप पूरा पढ़ेगा जो बच्चे इस बात को नहीं समझ पारें अगर यहाँ पर लिख दू किया है तो आप प्लस 3 लिख दीजेगा और यह self अगर मैं oxygen की बात करता हूँ तो oxygen की minus 2 है और इस तरह से इन दोनों की अभिक्रिया से aluminium और oxygen की क्रिया से बनेगा क्या बनेगा यह सोचना है तो यहाँ पर अभिक्रिया कितना असान हो जाएगा जरा समझेंगे aluminium की समझता यह और यह इस की समझता यह तो ऐसे ऐसे मिल करके क्या बनेगा aluminium के पास 2 और oxygen के पास 3 हो गया इस तरह से एक रासानी का भिक्रिया बनते यह टेबल आपको बहुत मदद करेगा फिर आगे चलते हैं Mr. AAR बोल रहा है कि किसी को मुझसे बात नहीं करने क्यों करेगा बच्चा पढ़ने बैठाई कि आपसे बात करने बैठाई सारे बच्चे ध्यान रखें कोई किसी को चैट नकरें बात नकरें सिर्प पढ़ाई को ध्यान दे आगे क्योंकि मैं जब बहुत कुछ पढ़ाना है और बहुत कुछ सिखाना है तो word equation clear है यहाँ पे अब इस word equation से chemical equation कैसे बनाओगे अब बताओ इसको कैसे बनाओगे chemical equation बताओ रासानिक समीकरण कैसे बनाओगे देखो बटा यहाँ पर देखो रासानिक समीकरण क्या है hydrogen और oxygen की क्रिया से पानी बनना एक रासानिक समीकरण है रासानिक अभिक्रिया है बात सुनो मैंने कहा hydrogen और oxygen आपस में क्रिया करती है और पानी बनता है एक रासानिक अभिक्रिया है chemical reaction है रासानिक अभिक्रिया है अब इस रासानिक अभिक्रिया को प्रदशित करेंगे रासानिक समीकरण में तो रासानिक समीकरण यह हुआ वर्ड समीकरण hydrogen plus oxygen is equals to water यह क्या है रासानिक समीकरण है लेकिन रासानिक समीकरण को हमने word के रुप में लिखा है, शब्दों में लिखा है word equation कहलाएगा और word equation को हम संकेतों में लिखेंगे, वो chemical equation कहलाएगा बात समझ मैं आ, बोलो, मैं जो बोलो, एक लाइन सुनो hydrogen और oxygen आपस में क्रिया करके जल बनाता है यह बोलना रासानिक समी करन हो रहा है याने hydrogen oxygen को मिलाओंगा, वहाँ पर पानी बन जाएगा, वो घटना रासानिक अभिक्रिया है खाना बना रासानिक अभिक्रिया है, मुम्मत्ती कजलना रासानिक अभिक्रिया है लोहे पर जंग लगना रासानिक अभिक्रिया है हैड्रोजन और ऑक्सिजन की क्रिया से पानी का बनना भी रासानिक अभिक्रिया है येस ये रासानिक अभिक्रिया है अब अब इस चीज़ को इस तरह लिखना रासानिक अभिक्रिया नहीं रासानिक अभिक्रिया का रासानिक समी करण है शब्दों पर ध्यान देंगे है ना शब्दों पर ध्यान देंगे ये रासानिक अभिक्रिया है अब रासानिक अभिक्रिया को शब्दों में लिख लिए रासानिक अभिक्रिया को शब्दों में लिखने के बाद उनको संकेतों में लिखना रासानिक समीकरण कहलाता है तो चलो संकेतों में लिखें हाइड्रोजन होता है है इसकी ये तत्तो है तो तत्तो के ये तत्तो है ये भी तत्तो एलिमेंट है और ये क्या चीज़े कमपोंड है तो तत्तो का हाइड्रोजन को Atomicity किती होती इसकी H2, 2 होता है Oxygen का भी क्या था, O2 होता है और ये बन गया पानी, पानी का formula क्या होगा H2, और ये पानी कैसे बना पानी का H2O क्यों होगा, क्योंकि hydrogen की समझजगता 1, oxygen की minus 2 ये 2 और ये 1 H2O बेटा, ये चीज हमारी knowledge के पहले classes में हो चुका है इससे पहले जो class लिया था, मैं formula बनाने वाला, उसमें मैं करा चुका हूँ, कुछ एक classes के पहले देख लिजगा, अब बात हो रही है कि ये reaction मैं लिख दू, H2 plus O2, GIFS H2O, रासानी की समय करना हो गया यार, हो गया अब ये छोटी से बात करो, फिर ला जाक exam में लिख दो, लिखने के बाद, घर आओ तो बताने की क्या की है हमने, ये स्थिति आई है, इसलिए परिशानी है, फिलाल आप आगे चलते हैं, अब मैं आपको बताना चाहूँगा, एक बहुत ज़रूरी बात, ये reaction तो लिखे हमने परंतु ये इस reaction को 100% क्या हम सही मानेंगे O2 is equals to H2O जो लिखा है, इस reaction को complete मानेंगे, बिल्कुल complete नहीं मानेंगे यहाँ पर एक शब्द आता है, रासानी समीकरण को संतुलित करना, equation balancing आज इसे नहीं चलो गया लोगा का है चलिए बोलिए तो समझ माई बाते हैं आपको यहाँ पर क्या बोलेंगे अब ये तो reaction हो गया अब एक शब्द आता है equation balancing रासानीक समीकरण को संतुलित करना मतलब क्या होता है यहाँ पर आप देखो left hand side left hand side and right hand side दोनों तरफ आप एक चीज़ देख रहे हो कि क्या समान तक्तों की संख्या बराबर है hydrogen यहाँ पर दो है इस तरफ दो है oxygen इस तरफ दो है हम यह जानते हैं कुदरत का नियम यह जानते हैं कि पदार्थ को ना तो उत्पन्द किया जा सकता है और नहीं नस्ट केबल वो रूपांतरित होती है एक रूप से दूसरों रूप में जाने जितनी पदार्थ उत्पन्द ही रहेगा वो change खतम नहीं होगा ना हम उसे बना सकते हैं किसी रासानी का भिक्रिया द्वारा जिब रासानी का भिक्रिया द्वारा बनानी सकते हैं तो उसको संतुलित करना जरूरी है कि दोनों दर बराबर होना चाहिए तो आपको बता दें रासानिक समीकरण को संतुलित करने का क्या मतलब होता है मैंने यहाँ पर परिभाशा में लिखा है देखो यहाँ पर लिखा हुआ है किसी रासानिक समीकरण में अभिकारक एवं उत्पाद में समान तत्तों की परमाणों की संख्या समान करना अभिकारक और उत्पाद, अभिकारक और उत्पाद में समान तत्तों का जो संख्याए होती दोनों तरफ बराबर हो जाए, तब उसे उस समीकरण को संतुलित समीकरण कहते हैं balanced equation कहते हैं दोनों तरब बराबर हो जाए तो balanced equation कहलाएगा समीकरण को संतुलित करने के लिए हमारे पस ये चार तरीके हैं एक है अनुमान विधी जिसको मैं अभी जमझाने वाला हूँ दूसरी है आंशिक समीकरण विधी तीसरा है ऑक्सीकरण संख्या विधी और चोथा है आयन इलेक्ट्रोन विधी ये चार विधियां है अब इन में से आप में से बताओ कि कौन से नंबर की विधी आपको बनाने आता है चलिए साब आगे बात करते हैं रासानिक समीकरण बिटा पूरी केमिस्ट्री समीकरण है बता दू अब एक काम करते हैं चलिए एक समीकरण ये एक समीकरण है न इसको रासानिक अभिक्रिया है इस रासानिक अभिक्रिया को हमने वर्ड समीकरण के लिखते हैं तो आप समीकरण के लिखते हैं चलिए तो आप जानते हो H2 प्लस O2 gives H2O क्या आप इसे balance कर सकते हैं? बहुत असान है क्या आप इसे balance कर सकते हैं? अब balance करने का तरीका क्या होगा? तत्तो के संख्याओं को balance करना तो जड़ा देखें simple एक तरीका बताता हूँ ज़्यादा लंबा चोड़ा बातें नहीं करूँगा simple कुछ बातें करूँगा उसको ध्याँ रखना है चलिए, बोलिए हाँ जी, चलिए तो क्या बोलेंगे? यहाँ पर तत्तो को दोनों तरफ बराबर करेंगे तो elements याने तत्तो elements याने तत्तो मेरे पास तत्तो कोन-कोन से है यहाँ पर hydrogen है और oxygen है जो दोनों तरफ रहता है ऐसा नहीं कि इधर oxygen है पर उथर oxygen नहीं रहेगा ऐसा कोई reaction नहीं होगा भाई चलिए साब, hydrogen और oxygen है अब इसमें left hand side कोन-कोन है और right hand side कोन-कोन है जर्ण समझें, कितनी मातरा में है अब देखो दोनों को अपन देखें balance है के रहे चेक करें चलो बताओ इस side, left hand side यह left hand side है और यह क्या है? right hand side याने कि अभिकारक और उत्पाद में तो बताओ hydrogen इस तरफ कितना है सिर्फ दो और उस तरफ कितना है? दो hydrogen balance है hydrogen balance है अब oxygen को चेक करो बोलो oxygen इस तरफ दो है और oxygen केवल एक है अब यहाँ पर आपको पता चल रहा है कि यह balance नहीं है याने कि संतुलित नहीं है या यह बराबर नहीं है बराबर नहीं है ध्यान रखना बराबर करने के लिए हम ऐसा नहीं कर सकते कि यहाँ पर oxygen बड़ी दोनों तरफ आपको बराबर करना है तो हमने किया कि oxygen H2 टू लिख दिया तो बेटा ऐसा नहीं करेंगे इससे formula परिवर्तित हो जागा सुत्र परिवर्तित हो जागा यौगिक चेंज हो जाएगा H2O2 hydrogen peroxide हमें इन दोनों की अभिकरस hydrogen peroxide नहीं मिलने वाला हमें पानी ही बनने वाला है पानी मिलने वाला तो यह गलत हो जाएगा तो क्या करें जिस संख्या को बढ़ाना है जिस तत्तो की संख्या को बढ़ाना है उस पुरे अणों के सामने रसमीकरण मीति गुणांक याने की स्टैक्योमेट्रिक ओफिसेंट याने की उस अणों के सामने नंबर लिग देना है तो कितने oxygen acid 2 है oxygen acid 2 है और उस side कितना होना चाहिए 2 तो मैं इसको 2 करने के लिए मैं यहां पर 2 कर दिया तो यह हो गया 2 यह कितना हो गया 1 से हो गया 2 अब oxygen तो बराबर हो गया लेकिन एक बड़ी बात हो गया इसके साथ oxygen 2 हो गया oxygen 2 हो गया परंतो hydrogen 4 हो गया इधर 4 हो गया, अब इस तरब भी 4 करना है, तो आप hydrogen को 2 hydrogen ले लो, 2 H2 ले लो, तो hydrogen 2, 2, 4, तो इस तरह से ये 4 हो गया, अब बताओ, दोनों तरब बराबर हो गया, 4, 4, 2, 2, याने hydrogen oxygen बराबर हो गया, यही एक तरीका होता है, simple एक तरीका होता है, रासानिक सम्हीकरों को समतुलित करने के मैंने बहुत सारे special trick वाले वीडियोज दिये हैं बहुत गहरी वीडियोज दिये हैं उसमें तीन class में लगता है और उन तीन class के अंदर आप ऐसे से trick से समझेंगे कि आप जब उसके practice करोगे पहले class में ऐसा लगेगा यार यह तो भकबक आ सका दूसरे और तीसरे class ताप पहुंचते पहुंचते ऐसा लगेगा यार यह super अपनी class में quick बड़े-बड़े problem को solve कर लोगे यह मैं आपको बताओं तो उसको करना भरू रासानिक समीकरण संतुलित करने के लिए बहुत सारे समीकरणों के साथ हम काम कर सकते हैं जिससे मैंने अगर आपको बोला चलिए यह calcium है और यह gel है है ना और इन दोनों की reaction से बनता है calcium hydroxide यह लिजए क्या इसको संतुलित कर सकते हो संतुलित करके बताओ, कितने बच्चों को लगता है कि संतुलित कर रेंगे कोई अमीद करके बच्चा है है ना, पढ़ाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है हाँ जी पढ़ाई कर रहा है बटाई तो पढ़ाई पिदेहन दो अमीद चलो, केल्शियम और जल की क्रिया से ये बनता है और साथ में एक और चीज में बता दूँ यहाँ पर एक चीज और मुक्त होता है वो है हाइड्रोजन कैसा संतुलित करना है कैसे करोगे, दोनों तरफ सब कुछ बड़ाबर होना चाहिए अब बता आओ, कैल्सियम एक, कैल्शियम एक oxygen, hydrogen दो, hydrogen दो और दो चार है hydrogen, oxygen जब एधर olexin है 2, क्योंकि 2 ऐसे गुणा करते हैं आपको formulated में कैसे कैसे करना है इसके लिए समीकर संतुलित करने के मेरे और भी वीडियोज है उनको जरूर देखिएगा क्योंकि गहराई से मैं आपको सुम्हे समझाया, अभी तो reaction समझाना का काम चल रहा है, तो यहाँ पर ध्यान दीजेगा, oxygen 2 है, तो मैं जिए 2 करने के लिए मैं क्या करूंगा, आपको पता है, इस तरफ, अनों के सामने में 2 लिख दिया, इससे क्या हुआ, hydrogen 4 हो गया, अब बत सारे reaction हैं, इसको संतुलित करने के तरीके हमें अपनाने हैं, इसी तरह से दोनों तरफ बराबर करना है, मैं शॉर्ट शॉर्ट में बहुत सारी चीजे बता रहा हुँ, ध्यार की लिए, अब बात करिए, आपको मैं दे रहा हूँ, यहाँ पर कुछ हो मर्ग, इनको संतुलि करिए, और यह अभी 40% का बड़ा offer है, बड़ा off चल रहा है, अब यह मांसुन offer है, ध्यार कि किसी भी course में, चाहे 11 का लें या 12 का लें, चाहे नीड का लें, चाहे जीए के लिए, तो जिसका भी आप लेना चाहें, जिस भी course को लें चाहें, जो हमारे doubt not में available है, सारे course पर आपको 40% का flat discount है, आप जल्दी करिए, coupon code लगाईए, और आपको यहां मिल जाएगा, coupon code है, MPD40, MPD40, इस पर कर सकते हैं, किसी तरह की अगर कोई बात पूछना है, तो आप नीचे call कर सकते हैं, मैं आगे बोलूँगा, यह home market data, इसको solve करके देखिए, आप सब भी reaction को संतु कर सकते हैं, चलिए साब, बहुतिक अवस्था कैसे दर्शाई जाती, इसके बारे में थोड़ी बात करते हैं, एक reaction है, आप ज़रा ध्यान दीजेगा, हम जानते हैं कि hydrogen और oxygen की क्रिया, यह reaction मैं एक लिक देता हूँ, hydrogen है, oxygen है, और यह बनाता है पानी, iron और oxygen की क्रिया से बन मुक्त हो जाता है, यहाँ पर zinc और यह इनकी क्रिया से जडन, Cl2 और यह बन जाता है hydrogen के इस मुक्त हो जाता है, समिकरन संतुलित करना मैंने बताया, आपको संतुलित करना है इनको, अभी मैं संतुलित करने की बात नहीं करूँगा, अभी मैं बात करूँगा कि इसके अवस वस्थाओं के लिए, तो कितने कौन कौन से प्रकार के वस्था होती है, ठूस यानि कि सॉलिड, द्रव यानि कि लिक्विड और गैस, सॉलिड, ठोस को दर्शाने के लिए, एस, द्रव को दर्शाने के लिक्विड और गैस को दर्शाने के लिए, जी, तब इस जिवा पे आप बताईए, हाइड्रोजन क्या है, यह रेक्शन है, मैं इसको संतुलित रूप में लिख देता हूँ, चलिए, यह लिजए, अभी एक अभिक्रिया हो रही है, इस अभिक्रिया में हमें सामने वाले को इन्फोर्मेशन देना है कि यह चीज ठोस है, यह गैस है और यह लिक्विड है, तो क्या करा जाता है, देखे, सिंपल एक बात बताता हूँ, यहीं पे, हाइड्रोजन एक गैस होता है, तो ब्रेकेट में G लगा देंगे, साइड में, ऑक्सिनिक गैस है, इसको दर्शाएंगे, अब इस अभिक्रिया के दवरान काफी उश्मा भी उत्पन होती है, और काफी यह जल जो बनेगा, लिक्विड फॉर्म में नहीं बनेगा उस टाइम पे, जब बनेगा तो यह गैस फॉर्म में बनेग बहुत गर्मी के साथ इसको प्रवाहिद किया जाता है, यह वाश्प जब इस तरह से प्रवाहिद किया जाता तब क्या होगा, तब कि स्थिती में यह यहां पर वाश्प यानि गैस करूके प्रवाहिद किया जाएगा तो यह बनेगा Fe3O4 बनेगा जोकि solid है और उस time gas नु गहस को भी इस तरह दर्शाय जाएगा, reaction बहुत जादा informative हो जाता है, बहुत सारी जानकारी देती है, बटा एक काम करेंगे, जल्दी से like कर दें, अच्छा लगेगा, चले साथ, अब कुछ बातें समझेंगे, रासानिक अभिक्रिया की विशेस्ता हैं, रासानिक अभिक्रिय रंग में परिवर्तन क्या धर्वर पहचानेंगे, मतलब उसकी विशेस्ता ही क्या है, रासानिक अभिक्रिया होते हैं, कुछ परिवर्तन होते हैं, जैसे अवस्था में परिवर्तन होता है, गैस मुक्त होती है, ताप में परिवर्तन हो जाता है, अवक्षेप बनने लगत है यह कुछ परिवर्तन होते हैं चलो कुछ रियाक्शन के साथ मैं इन बातों को बताने की कोशिश करता हूँ आप इसे जरूर कॉपी में लिखिएगा आप लोगों अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है क्लास यह बताईएगा जरूर एक पोल कर दीजे और आप समझ प समतुलित करने का पूरे क्लास होता है दो तीन क्लास में आप बड़े-बड़े क्लास में वह समतुलित करना सीखेंगे तो वह चोटी-छोटी इंफरमेशन आपको दे रहा हूँ जिसके बेस पर एक डर जो है रियाक्शन का वह खतम हो जाए अब अवस्था में परिवर्तन देखें यहाँ पर मोम जो है मोम जो है वो कैसा होगा मोम जो है वो ठोस है सॉलिड है लेकिन जो इनसे निकलने वाला कारबन डाय ऑक्साइड है वो गैस है और इसी तरह से यहाँ पर जलक के वाश भी निकलते है वो गैस रुपे निकलते है तो एक तरह से यह परिवर्तन क में परिवर्तित हो रही है यह एक रासानिक परिवर्तन यहां पे हम देख रहे हैं इसी तरह से परिवर्तन की बात करें रंग में परिवर्तन आपको बता दूँ कि के एमेनोफूर यानि यह पोटेश्यम पर मेंगनेट होता है के K-Amenophor में Oxelic Acid Acid मिलाते हैं तो K-Amenophor होता है परपल कलर का परपल मतलब होता है आप इसको क्या कह सकते है जामूनी कलर का गुलाबी जामूनी कलर का होता है तो ये रंगहीन हो जाता है रियाक्शन के टाइम पर ये एक परिवर्तन देखें GAS मुक्त होना Zinc धातू को HCl अमल में प्रभाहित कर दें या डाल दें H2SO4 में डाल दें चलो H2SO4 में डाल देता हो तो रियाक्शन होगा Zinc ने Hydrogen को हटाया और वो खुद जुड़ गया Zinc SO4 बन गया Hydrogen निकल गया पर रियाक्शन कैसे होता मैंने आपको बताया था ना कैसे फॉर्मूला बनता है कैसे रियाक्शन होता है वही है कि यॉगिक में वैलनसी यूज होता है और अतत तो होता है तो इस आधार पर ये देखें तो यहाँ पर ये GAS मुक्त हो रही है GAS ये Solid है अगर आपने पानी में डाल दिये हो sodium धातू तो ये बनाता है NaOH प्लस hydrogen gas और TG क्या हुआ GAS में निकला और काफी मातरा में उश्मा निकलता हीट निकलता है ताप में परिवर्तन होता है रासाने समीक्शन के साथ फिर बात करते है अवक्षेप का बनना अवक्षेप बनने की प्रक्रियाओं को समझो कुछ इस तरह से कि KNO3 KI के साथ reaction कराते हूं पोटेश्यम आयोडाइट की अभी क्रिया KNO3, सारी, पोटेश्यम आयोडाइट की क्रिया लेड नाइट्रस से कराते हैं PbNO3 से कराते हैं तो क्या होता है, ये Pb की समझकता 2 है बेटा तो ये K I के साथ मिल जाएगा तो क्या बनेगा, Pb I2 बन जाएगा मैं बताया था ना और NO3 की समझकता कितनी होती एक K के साथ, एक तो क्या हुआ K और NO3 मिल जाएगा KNO3, बैलेंस कर दूँ अब इसको दूबर K और दूबर NO3 ये लो, I2 तो ये है, ठोस अवस्था में आ जाता है ठोस में आता है, तो नीचे बैठ जाता है अब अक्षेप का मतलब होता है कोई ठोस पधार्थ, जो उस सॉलूशन में घुल नहीं पाता है, तो नीचे बैठ जाता है ठोस रूप में, अब घुलंशील पदार्थ के रूप में, तो इसको कहते हैं, अब अक्षेप या प्रेसिपिटेट कहते हैं, इस तरह से आपको मैं कहना चाहूंगा कि अगर इसी तरह की अगर आपको कोर्सेश चल रहे हैं, 11 के, 12 के, NEET के, JE के और NDA के, तो इन क्लासेश में को भी क्लास चाहिए, 9, 10 जो भी क्लास आप लेना चाहते हो, हमारे डाउट मनट पर अभी 40% का ओफ चल रहा है, कूपन कोड है हमारे पास, MP, MPD 40, मांसुन ओफर है, तो आप इसके साथ आप आ सकते है हमारे साथ आ सकते हैं, और एक बात याद रखिएगा, हमारा इसके लिए एक काम करिए, जरूर Google शीट नीचे दिया गया है, उसको फिल करिए, अगर आपको हमारे स्लाइट्स चाहिए, पूरी तरह से, जो अभी हमने कर रहे हैं, वो हमारे doubtnut के app में भी मिलेगा, और यही स रपे, इस वीडियो को आप भी देखें, दुबारा देखें, आपको reaction से एक interest पैदा होगा, यदि आप यह करते हैं, लेकिन याद रखना, zero level basic chemistry जब तक आप नहीं पढ़ेंगे, तब तक आप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उस class को specially designed किया गया है, उन बच्चों के लिए जिन Thank you